आज से बजट सत्र की शुरुवात हो चुकी है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्र शुरू होने से पहले मीडिया को संबोधित किया। उन्हाने कहा कि संसत के संयुक्त सत्र में राश्टुपती का पहला अभिभाशन हमारे सम्विधान और खासकर महिलाओं के सम्मान के लिए गर्व की बात है। पूरी दुनिया भारत के बजट के ओर देख रही है। आए सुनते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में और क्या कुछ कहा। 2023 का वर्ष आज बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है और प्रारम में ही अर्थ जगत के जिनकी आवाज को माननेता होती है। बैसी आवाज चारो तरफ से सकारात्मक संदेश लेकर के आ रही है। आशा की किरन लेकर आ रही है। अमंग का आगाज लेकर के आ रही है। आज एक महत्वकु आउसर है। भारत के वर्तमान राश्पती जी की आज पहली ही संयुक्त सदन को वो संबोधित करने जा रही है। राश्पती जी का भाशन भारत के समिधान का गवरव है। भारत की संसदिय प्रणाली का गवरव है। और विशेश रुप से आज नारी संमान का भी अवसर है। और दूर सुदूर जंगलों में जीवन बसर करने वाले हमारे देश के महान आदिवासी परंपरा के सम्मान का भी अवसर है। न सिर्फ संसंदों को लेकिन आज पूरे देश के लिए गवरों का पल है। कि भारत के वरतमान राश्पती जी का आज पहला उद्वोधन हो रहा है। और हमारे संसदी कार्य में गठ्षे साथ दसक्त से जो परंपराय विक्सित हुई है। उन परंपराओं में देखा गया है कि अगर कोई भी नया साउसद जो पहली बार सदन में बोलने के लिए खड़ा होता है। तो किसी भी दल का क्योंन हो जो पहली बार बोलता है तो पूरा सदन उनको सम्मानित करता है। उनका आत्मविश्वाद बढ़े उस प्रकार से एक सानुकुल बातावन तयार करता है। एक उद्व उजवल और उत्तम परंपरा है। आज राष्पती जी का उद्वोधन भी पहला उद्वोधन है। सभी सांसदों की दरब से उमंग, उत्सा और उर्जा से भरा हुआ आज का ये पल हो। ये हम सब का दाईत्व हैं, मुझे विश्वास हम सभी सांसद इस कसोच्टिक पर खरे उत्रेंगे। हमारी देश की वित्नमंत्री भी महला है, वेकल और एक बजेट लेकर के देश के सामने आ रही है। आज के वैश्विक परिस्तिति में भारत के बजेट के तरफ न स्रिव भारत का लेकिन पूरे विश्व का ध्यान है। डावाडोल विश्व की आर्थिक परिस्तिति में भारत का बजेट, भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांशाओं को तो पूरा करने का प्रयास करेगा ही। लेकिन विश्व जो आशा की किनन देख रहा है, उसे वो और अधिक प्रकाश्मान नजर आएं। मुझे पूरा भरोसा है निर्मला जी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए भरपूर प्यास करेगी। भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्म में अंडिये सरकार उसका एकी मकसद रहा है। एकी मोटो रहा है। एकी लक्ष रहा है और हमारी कार्य संस्कृति के केंदर बिंदु में भी एकी विचार रहा है। इंडिया फर्स्ट, सिटिजन फर्स्ट, सबसे पहले देश, सबसे पहले देशवासी। उसी भावनाव को आगे बढ़ारते हुए ये बजेट सत्र में भी तक्रार भी रहेगी। लेकिन तक्रीर भी तो होनी चाहिए है। और मुझे विश्वास है कि हमारे विपक्षे सभी साथी बड़ी तैयारी के साथ बहुत बारीकी से अध्यान करके सदन में अपनी बात रखेंगे। सदन देश के निती निधारन में बहुत अच्छी तरह से चर्चा करके अमर्त निकालेगा, जो देश को काम आएगा। पर एक बार आप सब का स्वागत करता हूँ, बहुत का सुप्वामना ही देता हूँ, धन्यवाद। लन्यवाद।